तो वहीं Bharatpur में शुक्रवार को श्रमिक संगठनों के आह्वान पर आठ सूत्रीय मांग पत्र को लेकर प्रतिरोध दिवस मनाया गया। इस मौके पर श्रमिक प्रतिनिधियों ने बताया कि लॉकडाउन का सबसे ज्यादा नुकसान मजदूरों को ही भुगतना पड़ रहा है। सरकार की नीतियां श्रम विरोधी है। श्रमिकों की मांग है कि लॉकडाउन के दौरान उन्हें जो भी नुकसान हुआ है उसका मुआवजा दिया जाए, साथ ही में सरकार की ओर से उन्हें पूरा सहयोग भी मिलना चाहिए।